नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, JRF 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम UGC NET paper 1 expected question series कर रहे हैं और इसमें मेनली हम कुछ एक जो आपके टॉपिक्स हैं जिसमें मेनली हमने फोकस करने की कोशिश की है आपका जो टीचिंग वाला पोर्शन है और इसके साथ ही साथ रिसर्च और संप्रेषण और इसके अलावा जो दूसरे हमारे जो तर्क वाला है देखिए पोर्शन, वहाँ से हमने कोशिश की है कि जो मेन मेन प्रश्न है वो रखे जाएं। साथ ही साथ आपके जो लॉजिकल रीजनिंग वगैरह वगैरह हैं, इन सब से भी हमने थोड़े बहुत प्रश्न आपके बीच में रखने की कोशिश की है और ये सीरीज़ लगातार यूं ही चलती रहेगी। तो इससे पहले हमने पाँच लेक्चर्स इसमें कर लिए हैं जिसमें हमने दस प्रश्न, दस दस प्रश्नों को डिस्कस किया है। तो अगर आपने अभी तक उन लेक्चर्स को नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जो हमारी UGC NET paper 1 की प्लेलिस्ट बनी है उसको देख सकते हैं। आज हम इसका जो सिक्स पार्ट लेकर आए हैं जिसमें हम दस और प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और सबसे पहले आज का जो पहला प्रश्न है उसको देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए पूछा क्या गया है कि आपका जो निगमनात्मक तर्क है उसमें शामिल क्या चीज़ है। तो ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए दो चीज़ें होती है आपकी तर्क में, एक तो आपका आगमनात्मक होता है, दूसरा आपका निगमनात्मक तर्क होता है। तो निगमनात्मक तर्क को आगे दो भागों में बांटा गया है, वो कौन कौन से भाग हैं ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। यहाँ पर प्रश्न ये पूछा गया है कि निगमनात्मक तर्क में शामिल कौन सी चीज़ होती है। पर्याप्त साक्ष्य होते हैं, आलोचनात्मक विचार है, या फिर तार्किक संबंध देखना, या फिर पुनः पुनः अवलोकन है। तो देखिए निगमनात्मक तर्क में जो शामिल चीज़ होती है वो होता है आपका तार्किक तार्किक संबंध देखना। ठीक है, तो सही उत्तर इसका क्या होगा, विकल्प नंबर तीन होगा। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या बावन है। यहाँ पर देखिए मलेरिया किससे होता है। तो देखिए ये पर्यावरण से रिलेटेड आपका प्रश्न है। आपको जैसे बीमारियां हैं जो भी आपके आप देखेंगे कि इसके अलावा जो भी आप करंट में देखते हैं कि कुछ एक चीज़ें होती हैं जैसी घटनाएं घटती हैं उससे रिलेटेड प्रश्न पूछा जाता है। हालांकि यहाँ पर मलेरिया से बा, के बारे में पूछा गया है, मलेरिया नहीं है, लेकिन इस वक्त जो दूसरी घटनाएं हैं उनसे रिलेटेड प्रश्न बन सकता है। ठीक है, तो देखिए मलेरिया किससे होता है, पैरासिटिक संक्रमण है या फिर फंगल संक्रमण से या फिर बैक्टीरियल या फिर आपका वायरल संक्रमण से। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा आपका पैरासिटिक संक्रमण, विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होगा। चलिए इसके बाद हम प्रश्न संख्या तिरपन देख लेते हैं। यहाँ पर प्रश्न देखिए पूछा गया है आठ, चौबीस, बारह और फिर खाली है, उसके बाद अठारह है, उसके बाद चौवन है। तो यहाँ पर बोला गया है कि आपकी जो लुप्त संख्या है उसको ज्ञात कीजिए। तो आपने देखा होगा कि इस तरीके के जो संख्या वाले आपके जो प्रश्न हैं उनको हमने दो तीन तरीके से, जितने भी हमारे लेक्चर्स हुए हैं लगभग चार पांच तरीकों से हमने इससे पहले डिस्कस कर लिया था कि इस तरीके से ये प्रश्न पूछे जाते हैं। आज थोड़ा सा अलग इसमें हटके पूछे पूछा गया है। तो देखिए सबसे पहले आठ है, उसके बाद चौबीस है, तो हमने कुछ भी नहीं करना है, सिंपली आठ गुना तीन कर दिया, चौबीस आ गया। ठीक है, इसके बाद जो अगली संख्या है देखिए वो बारह है। बारह को भी अगर हम तीन से गुना कर देंगे तो कितना आ जाएगा, ये छत्तीस आ गया आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से ही इसको पूछा गया है। देखिए आगे अट्ठारह है पहली संख्या, फिर उसको भी अगर हम तीन से गुना कर देंगे तो ये कितना आ जाएगा, चौवन हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इसको आगे आगे करते रहेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए हो सकता है इस तरीके से पूछे आठ है, ठीक है, आठ के बाद यहाँ पर चार का गैप है, फिर चार के बाद छः का गैप है, छः के बाद यहाँ पर कितने का गैप आ जाएगा, आठ का ही गैप आ जाएगा। तो अट्ठारह और आठ कितना होता है, छब्बीस होता है। ठीक है, फिर अगर आप छब्बीस गुना तीन करेंगे उसके बाद जो आंसर आएगा तो आगे उस तरीके से आता रहेगा। ठीक है, तो आपने क्या करना है, इस तरीके से ही याद रखना है, ये वाली ट्रिक भी है ना कि ये वाला जो फॉर्मूला है ये भी इसके अनुसार भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं, आपके जो संख्या वाला प्रश्न पूछा जाता है। क्लियर है, तो ये था तिरेपन क्वेश्चन। तो यहाँ पर देखिए इसका जो सही उत्तर क्या होगा आपका, जो आपका अठारह सॉरी यहाँ पर होगा आपका छत्तीस। ठीक है, विकल्प नंबर चार इसका सही उत्तर होगा। देखिए कैसे, आठ गुना तीन हो गया चौबीस, बारह गुना तीन कितना होगा आपका छत्तीस, तो ये आपका सही आंसर होगा। क्लियर है, चलिए इसके पश्चात अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या चौवन है। देखिए शोध शोध का प्रथम सोपान क्या है। तो ये प्रश्न भी अपने आप में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। कई बार हम यहाँ पर गलती कर जाते हैं, आप देखते हैं कि कई बार इनको सीक्वेंस में रखने को कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए या तो समस्या का चयन की ओर जा सकते हैं विद्यार्थी, या फिर समस्या को ढूंढने की ओर जा सकते हैं, या फिर समस्या का पता लगाना। लगभग देखिए चारों ही ऑप्शन आपको क्या लग रहे हैं, एक समान है, लेकिन इनमें से जो शोध का प्रथम सोपान माना जाता है वो किसको माना जाता है, ये है आपका समस्या की पहचान। आपको आइडेंटिफिकेशन होनी चाहिए आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं उनकी। तो इसलिए जो सही उत्तर क्या होगा आपका, समस्या की पहचान, है ना, शोध का पहला सोपान इसको माना जाता है। और शोध के सोपान कौन-कौन से हैं और ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, और कौन-कौन से ये हैं ये भी आपको पता होना चाहिए कि सीक्वेंस इनका किस तरीके से रहता है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 55 है। देखिए यहाँ पर कक्षा में परस्पर संवाद से उभर कर आना चाहिए। तो क्या है, अगर आपका जो क्लास कम्युनिकेशन जिसको कहा जाता है, ठीक है, उसमें जो संवाद है उससे उभर कर क्या चीज़ आती है। तो विकल्प है देखिए, विचार है, सूचना है, तर्क वितर्क है, या फिर विवाद है। तो देखिए यहाँ से जो चीज़ है वो आपका विचार, विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होगा कि उभर कर क्या चीज़ आती है, तर्क वितर्क हो सकता है लेकिन उभर कर क्या आएगा, उससे एक विचार निकलेगा। ठीक है, सूचना इसमें नहीं होगा, विवाद भी इसमें नहीं होगा। पहले तर्क वितर्क, फिर उसके बाद विचार। क्लियर है कि आपका विचार उससे निकलेगा, आपका कक्षा जो संप्रेषण है। बहुत सिंपल से प्रश्न है, देखिए इसी तरीके के प्रश्न आपको यूजीसी नेट की परीक्षा में पूछे जाते हैं। और एक महत्वपूर्ण चीज़ ये है दोस्तों कि अगर आप चाहते हैं कि हिंदी विषय से के रिगार्डिंग आपकी तैयारियां करने जा रहे हैं, आप यूजीसी नेट जो 2021 का होने जा रहा है, तो आप Hindi Sahitya warta चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। यहाँ पर कंप्लीट हम तैयारियां कर रहे हैं और लगातार हमारी जो लेक्चर्स हैं वो होते रहते हैं आपका हिंदी विषय से रिलेटेड, तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं हिंदी विषय की तैयारियों के लिए भी। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 56 है। देखिए यहाँ पर पूछा गया है कि जो शोध की अवस्थाओं का सही क्रम कौन सा है। तो जिस चीज़ की मैं पहले बात कर रहा था वहीं पर यहाँ पर अगला प्रश्न हमने इसको इस तरीके से रख दिया है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले क्या आता है आपका समस्या का निर्धारण। ठीक है, तो सबसे पहले क्या चीज़ मानी गई है, समस्या का निर्धारण होगा, उसके बाद उद्देश्यों को सूचीबद्ध करना है, फिर आपका जो डेटा संग्रहण है, फिर कार्य प्रणाली है, उसके बाद आपका डेटा विश्लेषण होगा। तो ये इसका सही क्रम माना जाता है आपकी जो शोध की अवस्थाएं हैं। तो पहली अवस्था क्या थी, समस्या का निर्धारण। ठीक है, जिसको हमने पहले ही माना था कि शोध का प्रथम जो सोपान सोपान है समस्या को पहचानना। ठीक है, तो ये चीज़ यहाँ पर है, देखिए समस्या का निर्धारण है, उसके बाद जो उद्देश्य हैं उनको सूचीबद्ध करना है। आप देखते हैं कि जो आपके शोध के उद्देश्य होते हैं वो आपके फर्स्ट चैप्टर में ही आप उनको निहित कर देते हैं। फिर आपको डेटा कलेक्शन करनी है उसके पश्चात, फिर आपका जो कार्यप्रणाली है और अंत में उसका विश्लेषण करना है। ठीक है, तो ये इसका बिल्कुल सही क्रम है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 57 है। देखिए ये पूछा गया है कि संप्रेषण से रिलेटेड ही प्रश्न है कि संप्रेषण के संदर्भ में जो शारीरिक गतिविधियों के वर्गीकरण को क्या कहा जाता है। तो आपने देखा होगा कि आप जो हम संप्रेषण जब बातचीत करते हैं तो हमारा जो शारीरिक हाव भाव है वो भी बहुत कुछ बयां कर जाते हैं। जैसे आप किसी को प्यार से टच करते हैं, है ना, जैसे आप आंखों से आंखों से कोई इशारे करते हैं, आपके जेस्चर पोस्चर जो होते हैं उनसे भी आप कई बार अपने जो विचार हैं उनको साझा करने की कोशिश करते हैं। तो इस चीज़ को क्या कहा जाता है? तो देखिए प्रतीक तो बिल्कुल भी नहीं, और काइन काइनेसिक्स इसको कहा जाता है। ठीक है, तो ये इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। जो आपका शारीरिक गतिविधियों का वर्गीकरण है उसको क्या कहा जाता है, काइनेसिक्स कहा जाता है। गैर मौखिक के अंतर्गत ही ये चीज़ें आती हैं आपकी। ठीक है, फिर प्रदर्शन में भी ये नहीं आएगा। तो सही जो उत्तर होगा देखिए ये काइनेसिक्स होगा, विकल्प नंबर दो इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है देखिए 58, यहाँ पर पूछा गया है, देखिए आपका प्रश्न है किस विधि में विषयों के संबंध में ज़्यादा तथ्य प्रदान करना नहीं, बल्कि छात्रों को यह सिखाया जाता है कि कैसे इन विषयों का ज्ञान प्राप्त किया जाता है। तो ये थोड़ी सी स्लाइड ऊपर चली गई दोस्तों, इसके लिए मैं क्षमा चाहूँगा आपके लिए। एक बार फिर से मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ कि किस विधि में विषयों के संबंध में ज़्यादा तथ्य प्रदान करना नहीं, बल्कि छात्रों को यह सिखाया जाता है कि कैसे इन विषयों का ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है। तो ये जो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए, ये होगा आपका जो विधि है आपकी अन्वेषण विधि। तो अन्वेषण विधि जिसको ह्यूरिस्टिक मेथड कहा जाता है टीचिंग में, तो उसमें ये सिखाया जाता है कि जो भी आपके विषय हैं उसके बारे में कोई तथ्यों की जानकारी ना देकर आपको ये बताया जाता है कि किस तरीके से आपने उन विषयों के बारे में ज्ञान प्राप्त करना प्राप्त कर सकते हैं आप भाई उस विषय के बारे में। तो ये है आपकी अन्वेषण विधि। क्लियर है। जबकि प्रदर्शन विधि, अनुशिक्षण विधि और जो ब्रेनस्टॉर्मिंग विधियाँ हैं, ये अलग विधियाँ हैं शिक्षण के बारे में। इसके बारे में थोड़ी थोड़ी चीज़ें आपको ज़रूर पता होनी चाहिए हर एक विधि के बारे में कि किस विधि के अंतर्गत कौन सी चीज़ें आती है। मेनली यहाँ पर जो हमारा प्रश्न था उसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये है आपका अन्वेषण विधि, विकल्प नंबर एक। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, यहाँ पर पूछा गया है कि जो आपकी विंडो टेन है उसको शट डाउन करने के लिए किन शॉर्टकट की जो आप कीज़ हैं उनका उपयोग किया जाता है। तो आपको देखने में ये सरल सा प्रश्न लग रहा होगा, लेकिन बहुत सारे विद्यार्थी मुझे लगता है कि इस प्रश्न को भी गलत करेंगे। और आम जीवन में हम, हालांकि आज का जो दौर है वो उपकरण का दौर माना जाता है, है ना, ऐसी, तो उस वक्त भी हम इस तरह के प्रश्नों को देखते हैं कि गलत कर जाते हैं। तो इसलिए जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं उनको भी हमें अपने साथ लेके चलना है, उनको भी याद रखना है कि कौन सी चीज़ कैसे होती है। तो यहाँ पर देखिए कंट्रोल प्लस एफ एफ फोर है, उसके बाद कंट्रोल प्लस एस्केप है, या फिर अल्ट प्लस एफ फाइव है, या फिर अल्ट प्लस फोर है। तो विंडो टेन की बात कर रहा है ये कि शट डाउन करने के लिए जो शॉर्टकट कीज़ हैं उनका किसका उपयोग किया जाता है, तो ये अल्ट प्लस एफ फोर है जो इसका सही उत्तर होगा। तो कई बार आप देखते हैं कि अभी एक, एक दो साल पहले शायद यही प्रश्न इस तरीके से ही पूछा गया था कि आप जो है सेव करने के लिए आप या कौन सी शॉर्टकट कीज़ का इस्तेमाल करते हैं, तो आपका कंट्रोल प्लस एस है। ठीक है, अगर आपने सब कुछ सेलेक्ट करना है तो उसके लिए कौन सी की यूज़ की जाती है, या फिर अंडू के लिए कौन सी कीज़ का इस्तेमाल किया जाता है। ऐसे ही प्रश्न पूछे गए हैं इससे पहले भी, तो थोड़ा सा हटके मैंने आज आपके बीच में यहाँ पर ये प्रश्न रखा है। ठीक है, कि विंडो टेन को शट डाउन कैसे करते हैं, तो अल्ट प्लस एफ फोर। चलिए आज का आखिरी प्रश्न हम देख लेते हैं साठ। तो यहाँ पर देखिए पूछा क्या गया है, आपका जो टोटल रेटिंग पॉइंट्स किससे संबंधित है। तो एक चीज़ तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि जो आपका टी आर पी है देखिए उसकी ये फुल फॉर्म है। तो हम उसमें कई बार गलती कर जाते हैं कि हम इसको टोटल रेटिंग पॉइंट्स की जगह क्या कर देते हैं, टेलीविज़न रेटिंग पॉइंट्स कर देते हैं, जो कि अपने आप में गलत इसका पूर्ण रूप है। इसीलिए इस प्रश्न को थोड़ा सा हमने घुमा के रख दिया है आपके बीच में कि टीआरपी की जो फुल फॉर्म है वो है टोटल रेटिंग पॉइंट्स, और ये किससे संबंधित है? देखिए ये आपका विकल्प नंबर एक है, टीवी से संबंधित है। हालांकि मीडिया की ओर जा सकते हैं लोग, लेकिन टीवी आपके अंतर्गत ही आपका जो मीडिया है वो चीज़ आएगी, है ना। तो सही जो इसका उत्तर होगा, देखिए टोटल रेटिंग पॉइंट्स किससे संबंधित है, ये आपका टीवी से संबंधित है, ठीक है। और इसको आपने टेलीविज़न रेटिंग पॉइंट्स बिल्कुल भी नहीं करना है। तो ये थे आज के दस प्रश्न। इन प्रश्नों में अगर कुछ एक गलतियां हो गई हों तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, और इसके साथ ही साथ अगर आपके कुछ सुझाव हैं तो वो भी आप हमारे साथ साझा कर सकते हैं। और अगर आपको इन प्रश्नों की पीडीएफ चाहिए होगी तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हम आपको उसका लिंक प्रोवाइड कर देंगे। हालांकि जो हमारे पास टेलीग्राम ग्रुप है वो सिर्फ और सिर्फ हिंदी विषय से रिलेटेड है, लेकिन फिर भी जो इसकी पीडीएफ अगर होगी तो हम वहाँ पर इसको अपलोड कर देंगे। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।